अहें मोड पर खड़े हैं इतनी बड़ी आपदा हरक के लिए एक संदेश लेकर आई हैं एक अउसर लेकर आई हैं मैं कुदहरण के साथ अपनी बात बताने का प्रयास नहीं पर जब कोरोना संकर शुरू हुआ तब भारत में एक भी पीपीई इट नहीं पर जब के लिए एन नैंटीफव मास का भारत में नाम मात्र उत्पादा हो आज स्थिती ये हैं कि भारत में हर रोच दो लाग पीपीई और दो लाग एन नैंटीफव मास बनाएगा रहे हैं यह हम इसलिए कर पाएं क्योंकि भारत ने आपदा को आउसर में बदल दिया आपदा को आउसर में बदलने की भारत की दृष्टी आप मंदिर्भर भारत के हमारे संकप के लिए उतने ही प्रभावी सित्त होने वाली है साथियों आज भिश्व में आत्म निर्भर सब्द के मायने पुरी तरह बदल गए ग्लोबल वर्ल में आप मं निर्भरता की डेफिनेशन बदल रही है अर्थ केंद्रित वैश्वी करण बनाम मानव केंद्रित वैश्वी करण की चर्चा आज जोरों पर है विश्व के सामने भारत का मुल्भु चिंतन आशा की किरण नजर आता है भारत की संस्कृती भारत के संस्कार उस आत्म निर्भरता की बात करते हैं जिसकी आत्मा वसुधैव कुटुं कम्प है विश्व एक परिवार भारत जब आत्मनिर्भरता की बात करता है तो आत्म केंद्रित वैश्वी करता की वकालत नहीं करता है भारत की आत्मनिर्भरता में समसार के सूख, सहयोग और शांती की चिंता होती है जो संस्क्ति चले जगत में विश्वास रखती हो जो जीव मात्र का कल्यान चाहती हो जो पूरे विश्व को परिवार मांती हो जो अपनी आस्था में माता भुमे ही पुत्तो अहम पृत्विया इसकी सोच रखती हो जो पृत्वी को मा मांती हो वो संस्क्ति वो भारत भुमी जब आत्म निर्भर बनती है तब उससे एक सुखी सम्रुद्ध विश्व की संभावना भी सुनिश्टिफ होती है भारत की प्रगती में तो हमेशा वई विश्व की प्रगती समाहित रही है भारत के लक्षों का प्रगाव भारत के कारियों का प्रगाव विश्व कल्यान पर पड़ता ही है जब भारत खुले में सौच से मुख्द होता है तो दुनिया की तश्वीर भी बदलती है टीबी हो कूपोशन हो पोलियों हो भारत के अभ्यानों का असर दुनिया पर पड़ता ही है इंटरनेशनल सोलर अलाइंस ग्लोबल वार्बिंग के खिलाप भारत की दुनिया को सौगाव है इंटरनेशनल योगा दिवस की पहल दुनिया भर में भारत की भुरी भुरी प्रसंशा होती है दुनिया को विश्वास होने रगा है कि भारत बहुत अच्छा कर सकता है मानो जाती के कल्यान के लिए बहुत कुछ अच्छा दे सकता है सवाल यह है कि आखिर कैसे इस सवाल का भी उत्तर है 130 करोर देश वाजियों का आत्मनिर भर भारत का संकल्व साथियों हमारा सदियों का गवरवपुर्ण इतिहात रहा है भारत जब समृत्य था सोने की चिडिया कहा जाता संपन्न था तब सदा विश्व के कल्यान की राह पर ही चला वक्त बदल गया देश घुलामी की जंजिरों में जकर गया हम विकास के लिए तरस्ते रहें आज भी भारत विकास की और सफलता पुर्वक कदम बढ़ा रहा है तब भी विश्व कल्यान की रह पर अटल है याद करिए इस सताब्दी की शरुवात के समय वाइटू के संकर आया था भारत के टकलावजी एक्सपर्ट्स ने दुनिया को उस संकर से निकाला था आज हमारे पास साधन है हमारे पास सामर्थ है हमारे पास दुनिया की सबसे बहतरीन टैलेंट है हम बेस्ट प्रोड़क्स बनाएंगे अपनी क्वालिटी और बहतर करेंगे सप्लाई चेन को और आधुलिक बनाएंगे ये हम कर सकते हैं और हम जरूर करेंगे साथियों मैंने अपनी आँखों के सामने कच्छ भूकम के वो दीन देखे हैं हर तरफ सिर्फ मलवा ही मलवा सब कुछ द्वस्त हो गया था ऐसा लगता था मानो कच्छ मौद की चादर ऊड़कर सो गया हो उस परिस्तित में कोई सोज भी नहीं सकता था कि कभी हारत बदल पाएंगे लेकिन देखते ही देखते कच उठ खड़ा हुआ कच्छ पड़ा कच बढ़ चनवा यही हम भाग्यों की संकल्प शक्ति है हम ठांग लें तो कोई लक्ष असंभव नहीं कोई राह मुश्किल नहीं और आज तो चाह भी है राह भी है यह है भारत को आत्म निर्भर बनाना भारत की संकल्प शक्ति ऐसी है कि भारत आत्म निर्भर बन सकता है साथ्यों आत्म निर्भर भारत की यह भग्द इमारत पांच पीलर पर खड़ी होगी है पहला पिलर एकोनोमी एक ऐसी एकोनोमी जो इंक्रिमेंटल चेंज नहीं बल्कि कौंतम जंप लाए दूसरा पिलर इंफरस्ट्रक्चर एक ऐसा इंफरस्ट्रक्चर जो आधुनिक भारत की पहचान बढ़ेगी तीसरा पिलर हमारी सिस्टिम एक ऐसा सिस्टम जो बीती सताब्दी की रीती निती नहीं बल्कि 21 सदी के सपनों को साथार करने वाली टेक्नोलोजी डिवन व्यवस्ताओं पर आधारित चौधा पिलर हमारी डेमोग्राफी दुनिया की सबसे बड़ी डेमोग्रेसी में हमारी वाइब्रंट डेमोग्राफी हमारी ताकत है आत्म निरभर भारत के लिए हमारी उर्जात अश्रोथ है पांचवा पिलर दिमांड हमारी अर्थे ववस्ता में दिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है जो ताकत है उसे पूरी च्षमता से इस्तेमां किये जाने की जर्वत है देश में डिमांड बढ़ाने के लिए डिमांड को पूरा करने के लिए हमारी सप्लाई चेन के हर स्टेफ होल्डर का ससत्व होना जरूरी है हमारी सप्लाई चेन्ज हमारी आपूर्ती की उस व्यवस्ता को हम मजबूत करेंगे जिसमें मेरे देश की मिट्टी की मह को हमारे मद्दुरों के पसीने की खुश्बू को साथियो कोरोना संकट का सामना करते हुए नए संकप के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्टना कर रहा हूँ यह आर्थिक पैकेज आत्मा निर्भर भारत भ्यान आत्मा निर्भर भारत भ्यान की एहम कई के तौर पर काम करेगा साथियो हाल में सरकार ने कोरोना संकट से जुड़ी जो आर्थिक गोश्टनाई की थे जो रिजर्व बैंक के फैसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उसे जोड़ दें तो यह करीब करीब बीस लाग करोड रुप्येका है यह पैकेज भारत की जिरिपिका करीब करीब दस प्रतिशत है इन सब के जरिये देश के विबिन भरगों को आर्थिक ववस्था की कडियों को बीस लाग करोड रुप्येका संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा बीस लाग करोड रुप्येका एक पैकेज दो हजार बीस में देश की विकास यात्रा को 20 लाग्स 2020 में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गति देगा आत्म निर्भर भारत के संकल को सिद्ध करने के लिए इस पैकेज में लेंड लेबर लिक्विडिजी और लॉज सभी पर बल दिया गया है ये आर्थिक पैकेज हमारे कुटिर उद्योग गरह उद्योग हमारे लगू मनजोले उद्योग हमारे आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल का मजबूत आधार है ये आर्थिक पैकेज देश के उस स्रमित के लिए हैं देश के उस पिसान के लिए हैं जो हर सिती हर मौसम में देश वास्यों के लिए दिन रात परिष्टम कर रहा है ये आर्थिक पैकेज हमारे देश के मद्यम बर्थ के लिए है जो इमांदारी से टेक्स देता है देश के विकास में अपना योगदान देता है ये आर्थिक पैकेज भारत के उत्योग जगत के लिए हैं जो भारत के आर्थिक सामर्षर को बुलंदी देने के लिए संकल्पित है कल्शे शुरू करके आने वाले कुछ दिनों तक वित्यमंत्री जी द्वारा आपको आत्म निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरिक्स इस आर्थिक पैकेज की विस्तार से जानकारी दी जाएगी साथियों आत्म निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे बढ़ना अनिवार्य है आपने भी अनुभव किया है कि बीते छे वर्षों में जो रिफॉर्म्स हुए उनके कारण आज संकट के इस समय भारत की विवस्थाएं अधिक सक्षम अधिक समर्थ नजर आई है परना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी वो पूरा का पूरा गरीब की जेब में किसान की जेब में पहुँच पाएगा लेकिन यह हुआ वो भी तब हुआ जब तमाम सरकारी दब्तर बंद थे ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे जंदमन आधार मोबाईल जे ए ए एम जेन की त्री सक्ति से जुड़ा सिर्फ एक रिफॉम था जिसका असर हमने अभी देखा अब रिफॉम्स के उस दाइरे को व्यापक करना है नई हुचाई दे यह रिफॉम्स खेती से जुड़ी पूरी सप्लाइच चेन में होंगे ताकि किसान भी ससकता हो और भविष में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकत में क्रिशी पर कम से कम असर हो कि रिफॉम्स, रेशनल टैक्स सिस्टम, सरवर और स्पस्ट नियम कानू, उत्तम इंफर्टक्टर, समर्थ और सक्षम human resources और मजबूत फाइनांचल सिस्टम के दिर्मार के नियों होंगे, कि रिफॉम्स, बिजनेश को प्रोसाइट करेंगे, निवेश को आकर्षित करेंगे, और मेक-इन इंडिया के हमारे संकत को ससक्त करेंगे, साथियों, आत्म निर्भरता, आत्म बल्ग और आत्म विश्वास से ही सम्भव है, आत्म निर्भरता, ग्लोबल सप्लाई चेन में कडीश पर्धा के लिए भी देश को तयार करती है, और आज ये समय की मांग है, कि भारत हर्ष पर्धा में जीते हैं, ग्लोबल सप्लाई चेन में बड़ी भूमी का निवाए है, इससे समझते हुए, आर्थिक पर्धेज में अनेख प्रावधान की ये देए हैं, इससे हमारे सभी सेक्टर्स की एफिशंची बढ़ेगी, और क्वालिटी भी सुनिश्चित होगी है। साथियों, ये संकट इतना बड़ा है, कि बड़ी से बड़ी व्यवस्ताएं हिल गए हैं। लेकिन इनी परिष्टित्यों में हमने, देश ने हमारे गरीब भाई बहनों की संगर्ष शक्ति, उनकी संयम शक्ति का भी दर्षन किया है। खासकर हमारे जो रेडी वाले भाई बहने हैं, ठेला लगाने वाले, पट्ली पर सामान बेचने वाले, जो हमारे स्रमीट साती हैं, जो इस घरों में काम करने वाले भाई बहने हैं, उन्होंने इस दवरां बहुत कष्ट जेले हैं, तपश्या की हैं, जाग किया है। ऐसा कौन होगा, जिसने उनकी अनुपस्तिति को मैसूस नहीं किया। अब हमारा कर्तव्य है, उन्हें ताकत पर बनाने का। उनके आरतिक हितों के लिए कुछ बड़े कदम उठाने का। इसे ध्रान में रखते हुए, गरीव हो, स्रमीख हो, प्रवासी मद्दूर हो, पशुपारफ हो, हमारे मचवारे साती हो, संकतिक छेत्र से हो या आर्संकटिक छेत्र से हो, हर तप्पे के लिए आर्थिक प्रकेज में कुछ महतोपूर ठैसलों का अयलान किया जाएगा। लोकल मैनुफेक्टरिंग, लोकल मार्केट, लोकल सप्राइज चेन, इसका भी महत्वा बराबर समझा दिया है। ही, बलकि हम सब की जिम्मेदारी है। समय ने हमें सिखाया है कि लोकल को हमें अपना जीवन मंत्र बनाना ही होगा। आपको आज जो ग्लोबल ब्रैंट्स लगते हैं, वो भी कभी ऐसे ही बिलकुल लोकल थे। लेकिन जब वहां के लोगों ने उनका इस्तेमाल शुरू किया, उनका प्रचार शुरू किया, उनकी ब्रानिंग की, उन पर गर्व किया, तो वो प्रोडक्स लोकल से ग्लोबल बन रहे हैं। वो प्रोडक्स लोकल से ग्लोबल बन रहे हैं। इसलिए आज से हर भारतवासी को अपने लोकल के लिए बोकल बनना है। लोकल के लिए बोकल बनना है। न सिर्फ लोकल प्रोडक्स खरिद्न हैं, बल्कि उनका गर्व से प्रचार भी करना है।